आप सभी देश्वासियों को अंतर राष्ट्रिय योग दिवस की बहुत बहुत शुब कामना हैं। हर वर्ष योग दिवस के आउसर पर मैं किसी न किसी आयोजन में आप सभी के बीच उपस्तित रहता हूं। आप सब के साथ मिलकर के योग करने का आनंद भी यादगार रहता है। लेकिन इस बार विभिन्न दाइत्वों की भज़ से मैं अभी अमेरिका में हूँ। इसलिए आप सभी से वीडियो संदेश के माध्यम से जुड रहा हूं। साथियों आपको ये भी बता दू कि भले मैं आपके बीच योग नहीं कर पा रहा हूं। लेकिन योग करने के कारकम से भाग नहीं रहा हूं। और इसलिए आज शाम को भारतिय समय के अनुसार शाम साड़े पांच बजे करीब करीब संयुक्त राष्ट यूएन के मिख्याले में जो विशाल मात्रा में योग करकम हो रहा है। मैं उसमें शामिल होंगा। भारत के आहवान पर दुनिया के एक सो असी से जादा देशों का एक साथ आना अईतिहासिक है अभुत्पुर्व है। आप सब को याद होगा। 2014 में जब यूएन जनरल एसेमली में योग दिवस का प्रस्ताव आया। अंतर राष्टिय योग दिवस के जरिये योग एक वैश्वीक आंदोलन बन गया है। ग्लोबल स्पिरिट बन गया है। साथियों इस साल योग दिवस के कारकामों को ओसन रिंग अफ योगा इसने और विशेस बना दिया है। ओसन रिंग अफ योगा इसका एडिया योग के विचार और समुद्र के विस्तार के पारसपारिक संबंद पर आधारित है। सेना के जवानों ने भी हमारे जलस्तों के साथ एक योग भारत माला और योग सागर माला बढाई है। इसी तरह आर्केटिक से लेकर अंटार्केटिका तक भारत के दो रिसर्च बेश यानि पुत्वी के दो दुरू भी योग से जुड रहे हैं। योग के इस अनूठे सेलिबरेशन में देश दुनिया के करोणों लोगों का इतने सहज स्वरूप में शामिल होना योग के प्रसार और प्रसिद्धी को उसके महत्मे को उजागर करता है। भाई और भेनों हमारे रुष्यों ने योग को परिभाशित करते हुए कहा है युजते एतद इती योगह अर्थात जो जोडता है वो योग है। इसलिए योग का ये प्रसार उस विचार का विस्तार है जो पूरे संसार को एक परिवार के रूप में समाहित करता है। योग के विस्तार का अर्थ है वसुधेव कुटम कम की भावना का विस्तार। इसलिए इस वर्ष भारत की अध्यक्ता में हो रहे जी ट्वेंटी समिट की थिम भी वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर रखी गई है। और आज पूरी दुनिया में करोणों लोग योगा फर वसुधेव कुटम कम की थिम पर एक साथ योग कर रहे हैं। साथियों हमारे योग इसके सबन में ग्रंथों में कहा गया है। वयामात लबते स्वास्तम दीरग आयूशम बलम सुखम। अर्था योग से वयाम से हमें स्वास्त आयूश और बल मिलता है। हम में से कितने ही लोग जो बीते वर्षों में योग से नियमित जुड़े हैं। उन्होंने योग की उर्जा को महसूस किया है। व्यक्तिगत स्थर पर हमारे लिए बहतर स्वास्त कितना महत्वपुन होता है। ये हम सब जानते हैं। हमने ये भी देखा है कि जब हम स्वास्त संकटों से सुरक्षित होते हैं। तो हमारा परिवार कितनी ही परेशानियों से बच जाता है। योग एक ऐसे स्वस्त और सामर्त साली समाज का निर्मान करता है। जिसकी सामोही कुर्जा कई गुना जादा हो जाती है। बीते वर्षों में स्वच्छ भारत जैसे संकल्पों से लेकर स्टार्ट अप इंडिया जैसे अभियानों तक आत्म निर्भर भारत के निर्मान से लेकर सांस्कृति भारत के पुनर निर्मान तक देश और देश के युवाओं में जो असाधारन गती दिखी है। उसमें इस उर्जा का बहुत बड़ा योगदान है। आज देश का मन बदला है और इसलिए जन जीवन भी बदला है। साथियों भारत की संस्कृति हो या समाज सम्रचना हो। भारत का अध्यात्म हो या हमारे आदर्श हो। भारत का दर्शन हो या द्रश्टी हो। हमने हमेशा जोडने अपनाने और अंगीकार करने वाली परंपराओं को पोशित किया है। हमने नए विचारों का स्वागत किया है। उन्हें सवरक्षन दिया है। हमने विवीदताओं को सम्रद्द किया है। उन्हें सेलिब्रेट किया है। ऐसी हर संभावना को योग प्रबल से प्रबलतम करता है। योग हमारी अंतह द्रश्ट को विस्तार देता है। योग हमें उस चेतना से जोडता है जो हमें जीव मात्र की एकता का एहसास कराती है। जो हमें प्राणी मात्र से प्रेम का आधार देती है। इसलिए हमें योग के जरिये हमारे अंतर विरोधों को खत्म करना है। हमें योग के जरिये हमारे गतिरोधों और पतिरोधों को भी खत्म करके रहना है, हमें एक भारत, त्रिष्ट भारत की भावना को विश्व के सामने एक उधान के रुप में प्रस्तुत करना है, भाई यो भेनों, योग के लिए कहा गया है, योगह करमसु कौशलम, यानि कर्म में कुशलता ही योग है, आजहादी के अमरित काल में ये मंत्र, हम सभी के लिए बहुत एहम है, जब हम अपने कर्तव्यों के लिए समर्पित हो जाते हैं, तो हम योग की सिधी तक पहुँच जाते हैं, योग के जरिये हम निश्काम कर्म को जानते हैं, हम कर्म से कर्म योग तक की यात्रा तै करते हैं, मुझे विश्वास हैं, योग से हम अपने स्वास्त को भी बहतर बनाएंगे, और इन संकल्पों को भी आत्मसात करेंगे, हमारा शारिरिक सामर्थ, हमारा मानसिक विस्तार, हमारी चेतना शक्ती, हमारी सामुहिक उर्जा, विख्षिद भारत का आधार बनेंगे, इसी संकल्प के साथ आप सभी को योग दिवस की एक बार फिर बहुत बहुत शुब कामनाएं, धन्यवाद.